यदि भगवान का बजन करके भोजन बनाया जाएगा तो भोजन पाने वाले के मन में भगवान के प्रती प्रेम जागेगा और घर में दो-चार मेहमान आ गए पत्देव ने कहा कि भोजन बनाओ कहीं चका पठका, कहीं बेलना पठका कहां से रोज-रोज आगे धमक पड़ते हैं गुसा में भर गई, मुझ गुपारे की तरह फूल गया और क्रोध में भरके जब भोजन बनाया जाएगा भोजन पाने वाले की मती, क्या प्रेम की मती होगी इसलिए पवित्रता का ध्यान रटते हुए जानते हैं भोजन बनाना ही है तो क्यों नो उसमों प्रेम से बनाया जाएगा और मातां कहती हैं आज के समय में आ रहे महाराच जी ने समझाई ये ने क्यों गुस्ता बात करते हैं अरे पहले आप तो देख लो इनों को आपने अन्न कैसा खिलाया है ये जो भी कर रहे हैं आपका ही दिया हुआ है इसलिए कीर्दन करते हुए भगवान का चंचन करते हुए होजन बनाएं